वर्दुनिया काफका स्वागत हैं बात करेंगे हम भारत और श्री लंदा के बिच खेल जारे एक कॉलमबो टेस्ट की खेल के तीसरे ही दिन भारते टीम में श्री लंगा पर श्रिकंचा कस दिया है फर्णा देने के बाद श्री लंगा की दूसरी परी में भी टेंट कर दिया है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौझूद है BCCI Level 2 के कोच श्री देवाशी निलोसे जी का चोथे दिन हम जीतेंगे निश्य तोर पर जिस तरह से हम देख रहे हैं और जिस तरह से परफॉमेंस इंडिन टीम में किया है और सुलिंगन टीम में किया है उससे आफ से दख्का है मुझे कि निश्य तोर पर चोथे दिन ही इसका रिजल्ट आ जाएगा कुशल मेंडिस और करुणा रातने के बीचे साज़वारी पन अ करे है जैसे हमने पहले बात की थी कि बैच में तो होता ही है एक एक मिनिंग में कैसी पार्टनर्शिप होती है लेकिन जब आपके पास इतना बड़ा टार्गेट है और डिफेंट करने के लिए तो कहीं भी एक छोटी सी गलती आपको नुक्सान पहुंचाती है तो उसमें अभी वन सेवन्टी वन सिक्सी सेवन्टी रन्स पे एक है और अभी भी इनको काफी रन्स चाहिए और हमारे पास खुद बैटिंग करने का बड़ा स्कोप अगर यह रन बना बना भी लेते हैं जो मुझे लगता है कि इनके पार्फ प हम देखें स्रीलंका में भी उनका रन की भूग लिटी नहीं है पुझारा क्या कोई मिशंतर है ने देखी क्या होता है कि पुझारा एक बहुत बैलेंस क्रिकेटर है और राहु तरविड का अगर हम सही मायने में रिप्लेस्मेंट पुझारा ही है और जिस पेशेंस के साथ और जिस अनुवा के साथ और जिस विश्वास के साथ अपनी इनिंग को बिल्ड करते है वो वाकई काभिलेत है कभी भी उनको आप बैटिंग करते देखें कि तो कभी ऐसा नहीं लगता है कि वो बहुत पैनिक कर रहे हैं या कहीं परेशान हो रहे हैं या बॉलर से परेशा कि हमें बहुत शांथ और अपन जो कहते हैं जो कहते हैं तो चुप जा पना बैटिंग करते रहेते हैं, मालू भी नहीं पर तागी कला बहुँता प्रक शुप कर देरे तो और बहुत पर कम लिए फितब क्या हम उन्हें भारत का जैकेलिस कह सकते हैं देखे उपलब्दी तो बहुत अनुठी है और हम कपिल पाजी के बाद कपिल देव के बाद एक जनियून अल्राउंडर को हम हमेशा तराश दे रहे हैं और उसके बाद कपिल पाजी के बाद आज हमको आरश्वीन में एक वो आपको एक बहुत अच्छी आउल्राउंडर के रुप में स्टब्लिश कर पाएं हां जहां तक बात है जैक कैलिस से कंप्यार करने की कि अश्वीन को विदेशों में जहां पे आपको विकेट आप फ्रेंडली विकेट नहीं मिलते हैं जहां आपको टर्नर नहीं मिलते हैं जहां आपकी बहुत कम टान होती है उन विकेट पे उनको प्रूव करना भी बाकी है लेकिन जो उनका रिकॉर्ड है इतने कम तेस्ट में इतने बड़ी उपलब्दी हासिल करना दिश्चे तोर पे यह एक बताता है कि वे एक निश्चे तोर पे बहुत एक्स्पीरियंस और बहुत अच्छे औल्रांडर साबीत होंगे और लंबे समय तक देश की सेवाय करें बात करें गाले टेस्ट की उसमें अभीनाव मुकुद ने दूसरी पारी में इक्के असे लोनों की पारी चेली थी उक्के असे लोनों की पारी खिलने का इनाम यह मिला कि कोलम्बो टेस लेकिन क्या किसी खिलाडी के मौरल पर यह कोई असर भी पर्दा में इसलिए पूछ रहा हूंगे कि 2011 में इनका टेस्ट डेपी हुआ अभीनो मुकुद का 2011 में जब यह खेले तो हम 2017 में हैं छे सालों में सिर्फ साथ टेस्ट खेले हैं और ऐसा एकर नहीं कई कई बार बार सिर्फ सिर्फ को फिलें कि तो है अज अगर एक प्लेयर नहीं ठीक कर पा रहा है तो हमारे उसका रिप्लेस्मेंट दूसा प्लेयर है अगर हम कंपैर करते हैं रहूल से तो अगर पुराना रेकॉर्ड देखेंगे तो रहूल एक कंसिस्टेंसी के साथ रहूल ने टेस्ट मे बदार्पन किया था और अपनी पतीबा के साथ उन्हाने जस्टिस किया है अब भीनों मुकुएंद के साथ क्या हुता है कि आप जब चांस मिलता हैं आपको और जब थोड़ा सा बाहर जब होते हो तो आपको वह कंसिस्टेंसी भी स्टे करें भी आपको दर्शानी रहती है त जहां जो आप से बहतर खिलाडी होगा और कप्तान को जिस पर ज्यादा बरुसा होगा ऐसा नहीं और यह एक बहुत अची चीज़ है कि अभिनाव मुकुन तो जब जब मोका मिला है उन्होंने पर्फॉर्म कि तो हम यह भी नहीं कह सकते कि वो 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 अपनी कोशिशों को जब आप थोड़ा सा एक्साइकर जब घूंता है तो उस बीच में आप तयार रहते हैं कि जब मेरा मुका है जब मुझे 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 मिलेगा तो मैं अपने आपको स्थापित करूँगा तो अगनों मुकुन अपने मुके के इंतधार में ही है गॉले टेस जीतने के विराइड कोली को भारते सर्विसरिष्ट कप्तानों की दोड़ में मन लिया जाएगा देखे क्या होगा है कि अगर हम स्ट्रेटिस्टिक्स की बात करें तो हां वो उस दोड़ में जरूशामील है लेकिन जब व्यक्तिकत रूप से आप देखते हैं और जब आपको सबसे बहतरी कप्तानों की स्रेडी में अगर आपको आना है तो आपको आपका परफॉमस जो विदेशी दोरे होते हैं और जो कठिन दोरे होते हैं दक्षिन अफरीका है इंगलेंड है और यहां आप यही परफॉमस को वहां रिपीट कर पाते हैं और टीम से करवा पाते हैं प्ल और और हैं उनके पास, और गुजरना पढ़ेगा अगरी परिक्षाहों से उनको, और जिस तरह के वो खिलाडी हैं, जो ज़जबा उम में हैं, जो क्योंकि अनुबव के उसमें देखें के तो वो उतने अनुबव भी नहीं हैं, लेकिन खेल के साब से बट उनके जो ऑफ द फ और हम तो चाहते हैं कि विराड़ सबसे शेष कप्तान साबीत होता है कि भारती क्रिकेट का जो परफॉर्मेंस हो दिल परिकरिन बढ़ता जाए कॉलंबर टेस्ट में भारतीय टीम पुरिता शिकंजा कस चुकी है, अगर कहें कि ये सिफ ओप्चालिक पर शेष हैं तो गलत नहीं होगा, चोथे दिन हम टेस्ट जीत लेंगे और इसके बाद भारतीय टीम के हिसे में एक और बड़ी सीरीज जीत होगी जैसे कि निलो सी जी कहा रहे है कि विराट की कप्तानी का अभी ऑस्ट्रेलिया, इंग्लेंड और दक्षन अफ्री का दोरा बाकी है, वहाँ देखेंगे कि विराट किस तरह से आगे जाते हैं बाकी बातों के लिए हम से जुणे रहे हैं, webdunia.com देखते रहे हैं